Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अपनी Spoken English में कई बार हम कुछ इस तरीके के सेंटेंसेस बोलते हैं जैसे, वो मुझे इस मामले में घसीट रहा था, उसे इसमें मत घसीटो, वो तुम्हें अपनी लड़ाई में घसीटना चाहता है, वो मुझे हर मामले में घसीटती है। ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस को english में बोलने के लिए हम ड्रैग समवन इनटू समथिंग का यूज़ करते हैं। ड्रैग समवन इनटू समथिंग का मतलब होता है किसी को किसी चीज़ में घसीटना। यहाँ पर हम किसी को फिजिकली घसीटने के बारे में बात नहीं करते हैं। यहाँ पर घसीटने से हमारा सेंस होता है किसी को किसी मामले में, झगड़े में या लड़ाई में लेकर आना। इसको लेकर सेंटेंसेस बनाने का रूल देखते हैं। इसके रूल में सबसे पहले सब्जेक्ट आता है। सब्जेक्ट के बाद सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब आती है। इसके बाद ड्रैग आता है। इसके बाद ऑब्जेक्ट नाउन या फिर ऑब्जेक्ट प्रोनाउन, इन दोनों में से कोई एक आता है। अगर किसी का नाम ले रहे हैं तो नाउन आएगा और अगर नाम नहीं ले रहे हैं तो प्रोनाउन आएगा, जैसे कि me, you, him, her, us, them. इसके बाद इनटू आता है और इसके बाद समथिंग आता है। समथिंग में बेसिकली उस चीज़ का नाम आता है जिसमें किसी को घसीटने के बारे में बात हो रही है। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी को किसी मामले में घसीटने के बारे में बात कर रहे हैं तो इनटू के बाद मैटर आएगा। अगर किसी को किसी लड़ाई में घसीटने के बारे में बात हो रही है तो इनटू के बाद फाइट आएगा। अगर किसी को किसी बहस में घसीटने के बारे में बात हो रही है तो इनटू के बाद आर्ग्यूमेंट आएगा। और यहाँ पर ये जो ड्रैग है ये as a main verb use होता है, जो कि सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग चेंज भी हो सकता है, जैसे कि ड्रैग्स, ड्रैग्ड, ड्रैगिंग। चलिए आप कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। वो मुझे इस मामले में घसीट रहा था। He was dragging me into this matter. He was dragging me into this matter. उसको इसमें मत घसीटो। Don't drag her into it. Don't drag her into it. वो तुम्हें अपनी लड़ाई में घसीटना चाहता है। He wants to drag you into his fight. He wants to drag you into his fight. वो मुझे हर मामले में घसीटती है। She drags me into every matter. She drags me into every matter. उसने तुम्हें उस मामले में घसीटा। He dragged you into that matter. He dragged you into that matter. उसे इस बहस में मत घसीटना, वो वहाँ था भी नहीं। Don't drag him into this argument. He was not even there. Don't drag him into this argument. He was not even there. उसे क्यों घसीट रहे हो इसमें? Why are you dragging her into it? Why are you dragging her into it?
क्या उसने मुझे भी इस मामले में घसीटा? Did he drag even me into this matter? Did he drag even me into this matter? मैं तुम्हें इसमें नहीं घसीटूंगा। I will not drag you into it. I will not drag you into it. वो अपनी हर परेशानी में दूसरों को घसीटता था। He used to drag others into his every problem. He used to drag others into his every problem. अपने साथ की उसकी लड़ाई में उसके परिवार को घसीटना बंद करो। Stop dragging his family into your fight with him. Stop dragging his family into your fight with him. अब एक सेंटेंस आपके लिए, तुम्हें उसको इस मामले में नहीं घसीटना चाहिए। इसको हम english में कैसे बोलेंगे ये आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।